मरते दम तक नहीं होगा कमर दर्द, घुट्णों में दर्द, कभी नहीं होगी पत्री, मोटापा, होगा सदा के लिए दूर दोस्तों आज की इस खास वीडियो में मैं आपको तीन बहुती पावरफुल चीजों के बारे में बताने वाली हूँ जिसको अगर आप मेरे बताएगे तरीके यानि की आयर्वित की बताएगे तरीके से खाओगे तो इतने बहतरीन फाइदे होंगे जिनकी आप कलपना भी नहीं कर सकते खास कर जिनके भी शरीर में केल्शिम की कमी है, हडिया कमजोर हो रही है, चलने फिरने में हडियों से अवाज आती है, जोडों में गुटनों में, पीट में में कमर में बहुत दर्द रहता है, इसकी इलावा जिन लोगों के बालों से रिलेटिड कोई भी प्राबलम है, समय स पहले जिनके चेहरे पर बुड़ापे का असर दिखने लगा है, उनके लिए ये वीडियो बहुत ही फायदेमन साबित होने वाली है, इसलिए वीडियो को अंक तक जरूर देखीगा, आईए दोस्तों जानते हैं कौन-कौन सी चीजे हैं वो, ये तीन चीजे हैं जिनका जान से जरूर देखीगा, दोस्तों सबसे पहले नंबर पर सुबह जिस चीज का सेवन करना है वो है अलसी, यनि की फ्लेक्सेट, दोस्तों अलसी के अंदर भारी मात्र में न्यूट्रिशन होते हैं, साथ ही इसके अंदर एंटी आक्सिडन होते हैं, हाई क्वालिटी प्रो कोई भी प्रॉब्लम रहती है, खराब कॉलेस्ट्रोल की दिक्कत है, यनि की जिनको नसों में ब्लॉकेस की समस्या आ गई है, उमर से पहले अगर आपके शरी में बहुत ज़्यादा कम जोरी आ रही है, खासकर पुर्शों के शरी में विर्या की कमी आ रही है, तो ऐसे में अलसी बहुत फाइदे मंद होती है, अलसी का रेगुलर सेवन करने वाले विक्तियों के शरी में जल्दी बढ़ापा नहीं आता, आईए जानते हैं इसका सेवन करने का सही तरीका क्या है, दोस्तों अलसी आपको अपनी बाडी के नेचर के हिसाब से सेवन करनी है, नहीं त अगर आपकी बाडी का नेचर गरम है, बाडी में गर्मी बहुत ज़्यादा रहती है, पित नेचर वाली बाडी है, गरम चीज़े खाने से प्राबलम होती है, तो आपको अलसी कभी भी ऐसे ही नहीं खानी है, आप इसे दो तरह से खा सकते हैं, पहले ऐसी चीज़ के साथ जिससे पित कंट्रोल होता हो, पित शान्त हो या फिर अलसी की जो गर्म तासीर है वो नॉर्मल हो सके देखिए सौफ, मुलठी, नारियल, खीरा, अंकूरित मूग, चाच या फिर घी इसके साथ आप अलसी का सेवन कर सकते हैं मैं यहाँ पर चाच के इस्तमाल कर रही हूँ, आप एक गिलास चाच ले लीजिए यानि जिसे पंजाबी में लसी कहा जाता है सबसे पहले अलसी को तवे पर भून लीजिए, इसे कूट कर पाउडर बना लीजिए ज्यान रखीगा उतना ही पाउडर बनाईए, जितना आप दो से तीन दिन में कंज्यूम कर सके अलसी के अंदर ओयल कंटेंच होता है, जो हवा के संपर्ग में आने से इसमें स्मेल आने लगती है जिस वज़े से आप इसे खा नहीं पाएंगे, इस तरह से आप एक गिलास छाच में एक चमच अलसी के पाउडर को मिला दीजिए आप इसे नमकीन या मीठा बना कर भी पी सकते हैं, मैं इसमें काला नमक स्वाद के अनुसार से एड़ कर रही हूँ आप चाहे तो इसमें मिश्री भी एड़ कर सकते हैं, किसे आप नाच्टा करने के साथ, या फिर दोपैर को जब आप खाना खाते हो, तब आप भोजन के साथ भी आप इसका सेवन कर सकते हैं इस तरह से बेहतरीन result मिलते हैं इस तरह से दोस्तो वे लोग भी ले सकते हैं जिनके वात की समस्या है जी हां जिनके जोडों में गुत्नों में दर्ध होता है जिनके शरीम में calcium की कमी हो गई है वात बड़ा हुआ है रात को संतूलित करना चाहते हो तो वो लोग भी चाच के साथ अलसी का सेवन कर सकते है इसके इलावा पित प्राकरती वाले लोग अलसी का सेवन रात को भिगो कर भी कर सकते है रात को पानी में भिगो दीजिए और सुभे अलसी को चबा चबा कर खा लीजिए बचे हुए पानी को भी पी लीजिए जिनको कफ के समस्या है हमेशा खांसी जुखाम होता रहता है छाती में बलगम जमा हो गया है तो वो लोग भी अलसी का सेवन कर सकते हैं अलसी का सेवन उन्हें शेहत के साथ करना है एक चमच अलसी का पाउडर एक चमच शेहत लेना है इसे खा लेना है इसे खाने के बाद आपको पानी वगेरा कुछ भी नहीं पीना है आदे गंटे के बाद आप कुछ भी खा पी सकते हैं दोस्तो इस तरह से अगर आप लेते हैं तो चाती में जमा हुआ बलगम, सरदी खांसी जुखाम की समस्या आप बिल्कुर ठीक हो जाएगी जी हाँ ये बहुत ही पुराना घरेलू नुसका है इसका इस्तमाल आप जरूर करके देखीगा इसकी इलावा जिने वात से संबंदित कोई भी रोग है वह लोग जिसके बारे में मैंने बताया कि वो चार्च के साथ ले सकते हैं नहीं तो अलसी को गूल लीजिए और दो चमच अलसी को ऐसे ही खाना खाने की एक गंटे के बाद ले लीजिए उपर से थोड़ा सा गुड़ खा लीजिए इस तरह से वात वाले लोग इसका सेवन कर सकते हैं इसका सेवन लगातर किया जा सकता है गर्मियों के मौसम में अलसी का सेवन ध्यान रखकर करना चाहिए वैसे इस थंट के मौसम में बेफिकर होकर आप इसका सेवन कर सकते हैं दोस्तों शरीर में बड़े हुए बुरे कॉलिस्टोर को दूर करने साथ ही दोस्तों ये शरीर में बड़े हुए एक्स्ट्रा फैट को मेल्ट करता है जी हाँ, फैट को reduce करने में ही help करेगा आपने इसका सेवन लगातार एक से डेट महीने तक लगातार करना है तो इसका result आपको कुछ ये दिनों में दिखने लगेगा खास कर दोस्तों यह महिलाओं के लिए बहुत ही उपयोगी फायदे मन्द है जिन महिलाओं के periods आगे पीछे हो जाती है हार्मोन इंबैलेंस वाली problem हो चुकी है जिसे diabetes बेगारा हो गया है तो उनमें भी आप LC का सेवन कीजिए बहुत ही जबरदस result देखने को मिलता है चलिए अब जानते हैं दूसरे नंबर पर आपको कौन सी चीज़ का सेवन करना है वो है सफेद तिल जिनको हड़ियों की कमजोरी रहती है जोडों में गुटनों में दर्द रहता है उन्हें इसका सेवन करना है अब मात्रा कितनी होनी चाहिए किन लोगों को कैसे खाना है शरीर के नेचर की हिसाब से कैसे खाना है वे सब मैं आपको बताने वाली हूँ पहले तो इसके फाइदे देख लेते हैं इसके अंदर दोस्तो भारी मात्रा में कैल्शियम होता है ये कैल्शियम का गुड सोर्स है एक चमच तिल के अंदर 100 mg से जादा कैल्शियम पाय जाता है तो जिन लोगों के शरीर में कैल्शियम की कमी है उनके लिए तिल से अच्छी कोई चीज नहीं हो सकती तो उन्हें रोजाना तिल अपनी डाइट में जरूर शामिल करना चाहिए तिल का सेवन दोस्तों उन लोगों को जरूर करना चाहिए जिनके शरीर में वात बड़ा हुआ हो, जिनके शरीर में कमजोरी रहती हो, या फिर जिनको अर्थराइटेस पीठ में, कमर में दर्द रहता है, गठिया की समस्या हो गई है, हाथ पैरों में गर्द होता है, यानि शरीर में होने वाले किसी भी तरह के दर्द हो, इस तरह के द मैं आपको बता देती हूं, श्री में अगर गर्मी जादा रहती है, पित नेचर वाली बॉडी है, तो आप तवे पर इसे भून लीजिए, भूने हुए तिल को पीस कर आपको छाज के साथ लेना है, जैसे मैंने आपको अलसी खाने को कहा, उसी तरह से आप तिल का सेवन कर सक अगर ठन के मौसम में कर रहे हैं, तो आप दो से तीन चमबच की मात्रा में ले सकते हैं, जिनके जोडों में गुटनों में दर्द रहता है, वात नेचर वाली बॉडी है, तो वो लोग भी इस तरह से चाज के साथ इसका सेवन कर सकते हैं, इसके इलावा, जिने कफ की प्र दिल के बीज लीजिए, थोड़ा सा गुड लीजिए, इन दोनों चीजों को मिला कर आप चबा चबा कर खा लीजिए, दोस्तो इसे सुबह के समय खाना चादा फाइदे बंद होगा, अब जानते हैं दोस्तो तीसरे नंबर पर कौन सी चीज है, जिसका आपको सुबह सेवन करना है, यह आप देख रहे हैं कि यह चीज है दोस्तो कलोंची, इसके बारे में आपने एक कहावत तो सुनी ही होगी, हर मर्ज की दवा है कलोंची, यह इतनी फाइदे मंद होती है जिनके बारे में आप सूच भी नहीं सकते, दोस्तो कलोंची के फाइदों के बारे में जा द्यान रखना चाहिए आपको एक दिन में एक चुथाई चमच की बराबर कलांजी का सेवन करना है इसते जादा आपको सेवन नहीं करना खासकर सर्दियों के मौसर में ये बहुत फाइदेमंद होती है दोस्तों आपको मैं इसके दो तरीके बताने वाली हूँ आप रात वर क के लिए एक कप पानी में भिगो कर कलांजी को रख दीजिए और सुबह उठकर पानी सहीत कलांजी को गरम करके ले लीजिए यानि की चाई की तरह ले लीजिए इसका सेवन आपको सुबह सुबह खाली पिट करना है या फिर आप नाश्टा करने की आदा गंटा पहली भी आपको खा लेना है फैकना नहीं है इस चीज़ का विशेश ध्यान दखना है दोस्तों जैसे कि आपनी कलांजी की चाय बना कर पी ली कलांजी के पानी को उबाला तो उसकी चाय बन गी और उसके दाने भी आपने खा ले ली है दूसरा तरीका भी आपको बता देती हूँ य जो लोग high blood pressure की समस्या से पीडित है या फिर जिनकों भी sugar level बहुत ज्यादा बढ़ा हुआ रहता है जोडों में दर्ध रहता है गुतनों में दर्ध की समस्या रहती है श्री में uric acid बढ़ा रहता है गठिया की समस्या हो गई है तो उनके लिए राम बान अशदी की तरह ये क पानी के साथ ले सकते हैं या फिर आप कलोंजी के तेल को एक गिलास जुन्बने दूद के अंदर mix करके भी ले सकते हैं रोजाना सुबह एक चमबच कलोंजी का तेल किसी भी तरीके से लेते हैं तो ये आपके लिए बहुत फाइदेवन्द होगा आप इसका इस्तमाल करके ये महसूस करेंगे कि आप में बहुत चेंज आ चुका है दोस्तों ये हर मर्ज की हर बिमारी की दवा है इसमें मोटे मोटे फाइदों की बात करें तो ये उमर को लंबा करती है शुगर लेबल को कंट्रोल करती है ब्रड प्रेश्र को कंट्रोल करती है आपका बीपी हाई रहता है या फिर लो रहता है तो दोनों ही kondition में आप इसका saving कर isn't एक है दसों में blockers की समस्या रहती तो उसे दूर करने में ये मदद करेगा श्रीक का blood circulation अच्छा हो जाएगा blood circulation proper नहीं होने से बहुत सारी पीमारिया हो जाती है जैसे कि नंबनेस की समस्या हाथ पेर सुन की समस्या वैरिकोजवीन की समस्या हाथों में कमपन की समस्या तो इस तरह की समस्या को ये दूर करता है इसके इलावा जोडों में दर्द, खुटनों में दर्द, हाथ पेरों में दर्द, एचन की समस्या इस तरह की समस् तो उसमें भी आप कालोंची के तेल का इस्तमाल कीजिए जो पुर्ष विरे नाश कर चुके हैं शरीर कमजोरी आच चुकी है तो उन लोगों के लिए एक से डेड़ चमबच कालोंची के तेल को सुबह सुबह एक गिलास अनार के जूस के साथ पीना है लगातर 21 तक पीते रह दिये शरीर की कमजोरी दूर हो जाएगी शरीर हश्ट पुष्ट हो जाएगा इसके इलावा भी दोस्तों कलोंची के और भी बेहतरी फायते हैं तो दोस्तों आज हमने आपको तीन चीज़ों के बारे में बताया जिसे अगर आप रेगुलर अपनी डाइट में शामिल करते हैं तो आपके शुक्त में बहुत सारे फायदे मिलेंगे शरीर की लगबग 90% तक बिमारिया जड़ से खकम हो जाएगी तो आज की वेडियो में बस इतना ही अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी आपकी काम की है तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा और अ अपकी हर एक सवाल का जवाब सिरूर दिया जाएगा विलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए स्टे हल्दी ऑल्वेस बैपी थैंक्यों फर वाचिंग में वीडियो ओके बाई